राधे कृष्णा फ्रेंड्स, welcome करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे, जहाँ पे हम कान्हा जी रिलेटेड क्राफ्ट वीडियोस बनाते हैं। तो आज हम बनाने जा रहे हैं अपने ठाकुर जी के लिए बहुत ही सॉफ्ट सा velvet का bistar सेट, जिसको बनाना बहुत आसान है और आप इसको घर पे इजीली बना सकते हो। इसके लिए आपको चाहिए velvet का कोई भी कलर का फैब्रिक, जैसे कि मैंने ये मिक्की माउस प्रिंट में ले लिया है, क्योंकि आपको भी पता है कि हम जब भी छोटे बच्चों के या फिर जो है इनके जो है स्मॉल साइज में को भी कोई भी कपड़े बनाते हैं तो उसमें कार्टून प्रिंट या फिर जो है ब्रिक प्रिंट जो है हम यूज़ करते हैं सुंदर सुंदर सा। तो उस टाइप में मैंने ये वाला फैब्रिक ले लिया है। तो आप इसको कोई भी साइज़ का ले सकते हो, जो भी आपके पास, जो भी साइज़ के आपके पास ठाकुर जी हैं उसके अकॉर्डिंग लीजिए। तो यहाँ पे मैंने ये वाली जो है, ये मैंने 10 बाय 12 इंचज़ का कट किया है। ये मैंने दो सेम पीस कट करने हैं इस तरह से, तो उन दोनों को ही उल्टा रखना है इस तरह से। और मैंने एक साइड तो मेरी ऑलरेडी ज्वाइन है, तो 10 बाय 12 इंच का मैंने रेडी करना है, तो इसीलिए मैंने 10 बाय 24 इंच का कट किया है। एक फैब्रिक दो पीस कट किए हैं इसके। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने क्या करना है, ये और ये दो साइड्स पे मैंने स्टिच लगाना है दोनों ही पीस पर। और एक मैंने पिल्लो कट किया है, पिल्लो आप दो भी बना सकते हो, तीन भी बना सकते हो। उसके लिए भी मैंने एक फैब्रिक कट किया है फाइव बाय सिक्स इंचज़ का। यहाँ पर भी मैंने दो साइड में स्टिच लगाना है। एक साइड ऑलरेडी स्टिच है क्योंकि उस हिसाब से मैंने अलग अलग पीस नहीं कट करे, जॉइंट ही कट किया है, तो उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे इस तरह से स्टिच लगाना है एल की शेप में। यहाँ पे भी हम एल की शेप में स्टिच लगाएंगे और अनदर पीस पे भी। तो तीनों पीस हम रेडी कर लेते हैं स्टिच लगाकर। तो अभी आप देख सकते हो जैसे मैंने थ्री पीस ये वाले रेडी करके इसको इनको सीधा कर लिया है। दो साइड में मैंने स्टिच लगाया और एक ये वाली साइड जो हमारी ओपन है और एक साइड हमारी जो है ऑलरेडी, क्योंकि डबल किया था फैब्रिक तो वो हो गई। उसके अंदर हमने फाइबर की रुई डालनी है। तो फाइबर की रुई आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी या फिर बहुत सारे लोगों के घर में भी जब हम बिस्तर वगैरह खुद के भरवाते हैं तो उसके लिए बच जाता है। तो आप वो वाली जो है कॉटन यूज़ करिए, क्योंकि ये एक तो सॉफ्ट होती है प्लस लाइट वेट में होती है, तो और ये बिल्कुल सही रहती है जो भी हम बिस्तर बनाते हैं ठाकुर जी के लिए उनके लिए। तो कुछ इस तरह से हम इसको जो है ऐड करेंगे और ऊपर से हल्का हल्का इस तरह से करेंगे। और इसी तरह से हमने नीचे वाली इसको भी भरना है और पिल्लो को भी मैंने स्टिच लगाया था तो उसमें भी मैंने हल्की सी इस तरह से रुई डालनी है और इसके बाहर वाली साइड में हमने तीनों पीस पे स्टिच लगा लेना है। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने तीनों पीस में इस तरह से जो ये रुई है वो ऐड कर ली है। हल्का हल्का हम इस तरह से प्रेस करेंगे ताकि ये जो रुई है वो सारे में अपने आप जो है स्प्रेड हो जाए, अच्छे से फैल जाए, ताकि कोई भी एरिया जो है खाली ना बचे। तो उसके बाद हमने क्या करना है, इसके ऊपर से ही इस तरह से स्टिच लगाएंगे हम।
तो जो भी हमने तीनों पीस में रुई भरी है, उनको हमने स्टिच लगाकर बंद कर देना है। हमने सिंपल स्टिच लगाना है और इसमें से आप धागा बारीक रखिए ताकि ये स्टिच खुले नहीं। तो फटाफट से हम स्टिच लगाकर इसको कवर कर लेते हैं। तो ये देखिए, हमारा जो है सॉफ्ट मुलायमदार गद्दा रेडी हो गया है। अब जब अभी हम अपने ठाकुर जी को सुलाएँगे, चाहे तो आप इसको ऐसे लगाइए, चाहे आप इसको ऐसे लगाइए, क्योंकि ये मैंने काफ़ी बड़े साइज़ में बनाया है तो आप मैं कैसे भी लगा सकती हूँ इसको। तो एक हमारा गद्दा होगा, एक हमारी मतलब हरजाई होगी। तो इस तरह से हम अपने ठाकुर जी को सुलाएँगे और इनके जो है सर के नीचे वाला ये बड़े साइज़ का मैंने एक ही पिल्लो बनाया है। अगर आप दो या तीन बनाना चाहते हो तो वो आपकी चॉइस है। तो इस तरह से हम अपने ठाकुर जी को सुला सकते हैं कुछ इस तरह से। और बहुत ही सुंदर दिखने वाला ये जो बिस्तर है वो सेट बनकर रेडी हो जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और अगर आपको ये जो है आइडिया अच्छा लगा तो प्लीज़ अपने ठाकुर जी के लिए भी ये जो है ज़रूर ट्राई करिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे फ्रेंड्स।